जय हिंद दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए न्यू जॉब का नोटिफिकेशन लेकर आया हूँ। आज जो जॉब आया हुआ है ECHS के तरफ से दानापुर कैंट में वैकेंसी निकाली गई है। फॉर्म का अंतिम तिथि दिया गया हुआ है आप लोगों को तीस नवंबर तक लास्ट दिया गया हुआ है फॉर्म भरने का। इसमें आप लोगों को क्लर्क का, चपरासी का, चौकीदार, ड्राइवर, असिस्टेंट लैब, महिला अटेंडेंस एवं फार्मासिस्ट, नर्सिंग असिस्टेंट के, के पदों पर आप लोगों को भर्ती लिया जाएगा। योग्यता आप लोगों को आठवीं से लेकर ग्रेजुएशन पास तक के फॉर्म भर सकते हैं। टोटल साठ पदों पर यह भर्ती आई है, जो आप लोगों को पुरुष एवं महिला दोनों इस फॉर्म को भर सकते हैं। देखिए जैसे इसमें बहुत से पद दिए गए हुए हैं। चौकीदार का देखिए चार पद दिया गया हुआ है। चौकीदार का चार पद दिया गया हुआ है, अठारह से तिरपन वर्ष आयु सीमा मांगी गई है। सोलह हजार आठ सौ मासिक वेतन दिया जाएगा, आठवीं पास होनी चाहिए। इसमें दरभंगा, मोतिहारी, हाजीपुर, सीतामढ़ी में यह नियुक्ति लिया जाएगा आप लोगों को। चपरासी का दिया गया हुआ है, सफाई कर्मचारी, महिला अटेंडेंट, ड्राइवर एवं क्लर्क एवं data entry operator, pharmacist, lab technician का भी सभी का एज जो है सीमित है, अठारह से तिरपन बरस तक आप लोगों को एज लगेगा। और इसमें कुछ कुछ में जैसा एजुकेशन ड्राइवर हैं तो उसमें आठवीं पास एवं आप लोगों को ड्राइवरी लाइसेंस वगैरह होनी चाहिए। लैब असिस्टेंट हैं तो बारहवीं पास एवं डी एम एल टी का क्लास वन लैब कोर्स होना चाहिए आप लोगों को। इसी तरह आप लोगों को डॉक्यूमेंट लिया जाएगा। साथ ही साथ आप लोगों को देखिए आयु की गणना जो है तीस नवंबर के अनुसार आप लोगों को आयु की गणना की जाएगी। तीस नवंबर दो हज़ार चौबीस के अनुसार आप लोगों को आयु की गणना लिया जाएगा। आवेदन देखिए भेजने का पता दिया गया हुआ है दानापुर कैंट पटना एरिया में। ये फॉर्म का जो एड्रेस है वहाँ आप फॉर्म को भेज सकते हैं। केवल पंजीकरण डाक या स्पीड पोस्ट के माध्यम से फॉर्म भेज सकते हैं। आवेदन में क्या क्या दस्तावेज देनी है चलिए मैं आप लोगों को बतला देता हूँ। आवेदन में आप लोगों को जो भी पहला सर्टिफिकेट मांगी जा रही है, जो आप लोगों को मूल प्रमाण पत्र हो या आवेदन हो, सारा जो भी दस्तावेज मांग रही है वो स्वयं सत्यापित यानी अपना सिग्नेचर करके उस छायापंक्ति फोटोकॉपी वगैरह लगा दीजिएगा। आधार कार्ड दसवीं बारहवीं जो भी आप लोगों को डिप्लोमा डिग्री जो भी है वो आप डिग्री दीजिएगा। दो पासपोर्ट आकार का फोटो देना होगा। अगर भूतपूर्व सैनिक हैं, डिस्चार्ज बुकिंग एवं पीओ सेवा रिमांड में हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, उसका भी सर्टिफिकेट आप दे सकते हैं। मेडिकल फिटनेस प्रमाण पत्र आप लोगों को देनी होगी। सिविलियन आवेदन अपने दस्तावेज अनुभव प्रमाण पत्र की प्रतिमा संलग्न करें। मतलब देखिए ये जो वैकेंसी है सबसे पहले आप लोगों को अहमियत जो है भूतपूर्व सैनिक को दिया जाएगा, जो रिटायर वगैरह सैनिक है उनको दिया जाएगा। उसके बाद सिविलियंस को भी मौका दिया जाएगा। आवेदन वाले लिफाफे पर अपना पोस्ट एवं कैटेगरी अवश्य लिख दीजिएगा। आवेदन में किसी प्रकार की कटिंग या ओवरराइटिंग नहीं कीजिएगा। आवेदन को परीक्षा साक्षात्कार के लिए बुला जो भी जाएगा उसमें डी टी ए वगैरह नहीं दिया जाएगा। साक्षात्कार के साथ साथ अपने मूल प्रमाण पत्र लेकर पहुंचेंगे। जब आपका साक्षात्कार वगैरह के लिए बुलाया जाएगा तो आप अपना मूल प्रमाण पत्र जो भी डॉक्यूमेंट वगैरह है सब लेकर जाइएगा। आवेदन पत्र को दो पंक्तियों में स्पष्ट रूप से भरकर भेजें। आवेदन पत्र को दो पंक्तियों में स्पष्ट रूप से भरकर भेजिएगा। साक्षात्कार के लिए, लिए स्टेशन सैनिक संयुक्त मुख्यालय झारखंड बिहार सब एरियल दानापुर छावनी के पते पर आकर आप लोगों को साक्षात्कार यानी एग्जामिनेशन को आप लोगों को कंडक्ट वहां ही जाकर आप लोगों को दे सकते हैं।
इसमें केवल जो शॉर्ट लिस्ट योग्यता अनुसार शॉर्ट लिस्ट जो होंगे उन्हें ही टेलीफोन या ईमेल वगैरह जो भी हो वो उसके माध्यम से आप लोगों को बुलाया जाएगा। इसमें भूतपूर्व सैनिक उपलब्ध न होने पर सिविलियंस को भी मौका दिया जाएगा। अगर भूतपूर्व सैनिक नहीं पहुंच पाते हैं तो सिविलियंस को मौका दिया जाएगा। यहाँ देखिए वेबसाइट दिया गया हुआ, वेबसाइट पे भी आप जाके वहाँ से फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप लोगों को फॉर्म नहीं मिल पाता तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोगों को फॉर्म पीडीएफ में उपलब्ध करवा दूंगा। और मेरे टेलीग्राम ग्रुप एवं व्हाट्सएप ग्रुप जो भी ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि वहाँ आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगा। साथ ही साथ।